हेलो गाइस विलकम बैक टुट चैनल तो जैसे कि आप देख सकते कि हम फिर से आच चुके जी के वीडियो लेकर तो आज की वीडियो में आपको एक ऐसा जी के बताऊंगा जो कि वर्जन है कुछ 7.3.20 तो यह काफी मतलब नया वर्जन है और काफी जादा ले टेस्ट है और सबसे पहले आपको कुछ स्टेप्स बता तो जो कि हमें जी केम यूज करने से पहले करने होते हैं सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना है और एच डियर प्लस जो कंट्रोल है और एच डियर प्लस पर कर दें सो यूरेडी तो क्लिक ऑसम फोटोज नहीं यह एंग्लिश कमिंग्स सबसे बहले हम फ्रंट केमर की बात करें तो बहुत ही जादा ऑसम फोटो कि लिक करते में मेरे साब से यह बैस्ट जी केमें इसमें बैस्ट फ्रंट कैमरा देखने को मिल रहा है इस वक्त काफी अच्छी बात है मेरे पास एक्चुली वर्ड नहीं मिल रहे है मुझे कैसे एक्सप्रेस करूं मैं इसके फ्रंट कैमरा को आप फोटोस देख सकते कितने ज्यादा उसम आई है पोट्रेट मोन में बिल्कुल भी एकदम परफेक्ट है और साथ के साथ जो हमारी फोटो की क्लारिटी और जो मतलब सकिन टोन आ रहे है एकदम परफेक्ट बस एकदम परफेक्ट और वर्ड मिल रहा मुझे एक्चुली इस वक्त बैक कैमरा की बात कि जाए जो हमारी नॉर्मल इंडोर वाली फोटोस है काफी जाद अच्छी आए काफी अच्छी तो अपने सेंपल देख लिए होंगे तो मतलब आप कह सकते कोई भी मुझे इसमें भी कोई कमी नहीं है इसमें भी डाइनायमिक नेज काफी जाद अच्छी है और क्लारिटी काफी ज़्याद अच्छी है तो अब पोट्रेट की बात कि जाए जो बैक वाला पोट्रेट है वह भी काफी जाद अच्छा काम कर रहा है अब देख सकते है और यह हमें इसमें पोट्रेट डिक में मिलता है तो एचिड एक्शन भी काफी जाद अच्छी है जैसे को पता हो कि जो हमारा पिछला जीके वाली वीडियो ती उसमें जो मैंने आपको बताया था उसका जो पो ना ही अल्टरवाइड ना ही मैक्रो तो यह मैंने एक नॉर्मल फोटो खीचे है तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया पीछे बलर है और कितनी ज्यादा अच्छी डिटेल्स आई है तो मुझे यह फोटो भी काफी अच्छी लगी हमें इसमें नया फीचर देखने मिलता है जो कि है S A B R E तो मैं इसको स्पेर बोलता हूं मतलब मैं अपने तरफ से प्रोनाउंस करने के कोशिए करता हूं सो मतलब इसमें क्या सीन है अगर आप इसको ऑन कर देते हैं उपर सेटिंग में जाके जब भी आप किसी भी फोटो को जूम करेंगे तो उसकी जो क्लेरिट तो मैंने क्या किया कि मतलब इसका तो कोई competition हो इन सकता सो मैंने क्या किया मैंने एक step up किया तो मैंने stock camera से 48 28 Megapixel वाली फोटो कीची और उसको 10x तक जूम कर लिया तो आप देख सकते हैं यह है वो फोटो और फिर मैंने इस बेर वाला मोड आउन करके इसी घड़ी की फोटो 10x जूम करके खीची तो आप देख सकते हैं कितना ज्यादा डिफरेंस है दोनों में तो मतलब आप देख सकत जो अब वीडियो शूट हो रही है यह जी के वीडियो एसे शूट हो रही है तो मंतलब काफ एची वीडियो ग्राफिया इसकी और आपको मैं एक बता हूँ जो इसकी वीडियो ग्रफ यह ज्यादा अच्छी है स्टॉक केमरे की 1080p 30fps वाली वीडियो से तो मुझे यह काफ इतना पता नहीं लगेगा बट बता सकते हैं नीचे कोमेंट सेक्शन में I will not mind वीडियो स्टेबलेशेशन की बात की जाए तो आप इसमें देख सकते हैं आपको आप्शन तो मिलता है सेटिक्स में वीडियो स्टेबलेशेशन का और होती है थोड़ी बहुत बट इतना काम नहीं कर रहा है तो यह तीन मुझे फ्लॉस लगें बाकि सब कुछ इसमें काम कर रहा है बाकि सब कुछ इसमें बहुत यह तरीके से चल रहा हमें इसमें नाइट मोड और एस्ट फोटोग्रफी देखने को मिलती है बट उसके लिए आपको मुझे इंस्टेग्राम पर आना पड़ेगा यह रहा मेरा यूजर नेम और जाहिए वहां पर मुझे फॉलो कि हम वहां पर भी रंग्रीले मचाते रहते और काफी ज़्यादा मज़े वगरा करते रहते हैं तो जाहिए मुझे मुझे वहां पर फॉलो कीजिए कल मैं इसकी स्टोरी डालूंगा नाइट जी कैम वह एक जी कैम का चैनल है एमा यह थरीका स्पैशल और वहां से आप अराम से डाउड कीजिए और मज़े लूटिए तो मैं आपको एक बार इंसिस्ट करूंगा कि मतला एक बार यह वाला जी कैम डाउल करिए और इसका फ्रन्ट कैमरा ना उससे फोटोस खीचके दे तो यह रहा मेरा पूर्फाइल निक फिर से बता रहूं जाहिए मुझे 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 आपर भी फॉलो कीजिए अगर अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना हो सब्सक्राइब करना सो मैंने अभी तक देखा कि आपने अभी तक वीडियो देखी बट आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आपकी पूर्थ होना है कि सब्सक्राइब करने के लिए जल्दी से जाओ नीचे लाल बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब को ठोक दो और बैल ऐकन भी दबा देना जिससे आपको मेरी नेक्स वीडियो को नोटिफिकेशन आ जाएग झाल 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 झाल